नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं सांत्वना आपके साथ। आने वाले 4 दिसंबर को जवाद तूफान पूरी तरीके से दस्तक देने वाला है और इसको लेकर सरकार की तरफ से तमाम तैयारियां पूरी कर ली गई है। बता दें कि आंध्र प्रदेश और ओडिशा राज्य को रेड अलर्ट पर भी रखा गया है। अब इस बीच रेलवे विभाग ने एक बड़ा फैसला लेते हुए यात्रियों की सुरक्षा को मद्देनजर रखते हुए 7 ट्रेनों को रद्द कर दिया है। आपको बता दें कि जवाद तूफान के असर को लेकर रेलवे विभाग ने यह फैसला लिया है और 7 ट्रेनों की रद्द करने की घोषणा भी की है। अब ऐसे में कौन सी ट्रेनें हैं जो रद्द की जाएगी रेलवे विभाग की तरफ से, आखिर क्या कुछ अपडेट और सूचना आई है रेलवे विभाग की तरफ से इस जवाद तूफान को लेकर, किन ट्रेनों को रद्द किया जा रहा है, आइए इसकी पूरी जानकारी हम आपको देते हैं। बता दें कि दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे रायपुर रेल मंडल ने चक्रवाती तूफान जवाद, जिसको Cyclone Jawad भी कहा जा रहा है, उसके अलर्ट के बीच यात्रियों की सुरक्षा के मद्देनजर कई ट्रेनें प्रभावित होंगी। रेलवे ने 7 ट्रेनों को रद्द भी कर दिया है। इसके अलावा किसानों को भी फिर आसमानी आफत का सामना करना पड़ सकता है। मौसम विभाग ने शनिवार सुबह तक आंध्र प्रदेश और उड़ीसा के तटवर्ती इलाकों से जवाद तूफान टकराने की संभावना जताई है। तूफान की वजह से भारी बारिश का अलर्ट भी जारी कर दिया गया है। बता दें कि जवाद तूफान की वजह से बस्तर संभाग, मध्य छत्तीसगढ़ और ओडिशा से लगे जिलों में बारिश के साथ तूफान कहर दिखा सकता है। तूफान के कारण कई जिलों में तेज हवा और भारी से अति भारी बारिश हो सकती है। यह सूची है जो ट्रेनें रद्द होने वाली है। 3 दिसंबर 2021 को गाड़ी संख्या 18517 कोरबा विशाखापट्टनम एक्सप्रेस रद्द रहेगी। 3 दिसंबर 2021 को गाड़ी संख्या 18426 दुर्गपुरी एक्सप्रेस रद्द रहेगी। 3 दिसंबर 2021 को गाड़ी संख्या 12843 पुरी अहमदाबाद एक्सप्रेस रद्द रहेगी। 3 दिसंबर 2021 को गाड़ी संख्या 18518 विशाखापट्टनम कोरबा एक्सप्रेस रद्द रहेगी। 4 दिसंबर 2021 को गाड़ी संख्या 12807 विशाखापट्टनम निजामुद्दीन एक्सप्रेस रद्द रहेगी। 4 दिसंबर 2021 को गाड़ी संख्या 22974 पुरी गांधीधाम एक्सप्रेस रद्द रहेगी। 2 दिसंबर 2021 को गाड़ी संख्या 12844 अहमदाबाद पुरी एक्सप्रेस रद्द रहेगी। बता दें कि मौसम विभाग की माने तो तूफान जवाद का असर छत्तीसगढ़ पर भी दिख सकता है। बस्तर संभाग से जगदलपुर, कोंडावा गांव, कंकोड़, सुकमा, बीजापुर सहित अन्य जिलों में बारिश हो सकती है। इससे सबसे अधिक प्रभाव बस्तर संभाग के जिले में रहेगा। यहां तेज आंधी के साथ भारी बारिश की संभावना जताई गई है।
बता दें कि आने वाले जवाद तूफान को लेकर रेलवे विभाग ने एक बड़ी घोषणा करते हुए 7 ट्रेनों को रद्द करने का फैसला लिया है। साथ ही साथ इस जवाद तूफान को लेकर कई ट्रेनें प्रभावित भी रहेंगी। ऐसे में रेलवे ने सूची भी निकाल दी है जो हमने आपको बताई कि किन ट्रेनों को रद्द किया जा रहा है। साथ ही साथ अब जवाद तूफान की सक्रियता बढ़ने वाली है और आने वाले 4 दिसंबर को जवाद तूफान पूरी तरीके से भारत में दस्तक देने वाला है। इसको लेकर अब किसानों के ऊपर भी आसमानी आफत टकराने वाली है। अभी के लिए फिलहाल इतना ही है। कई अपडेट्स के लिए हमारे साथ बने रहे News4Nation में। नमस्कार।